असलाम अलेकूं कैसे हैं अप लोग उमीदे सब खेरियत से होंगे आज का जो मेरा टॉपिक है वो यह टॉपिक है कि सर्दी के सीजन में विंटर सीजन में हम अपने प्लांट को कैसे सेफ रख सकते हैं विंटर सीजन के लिए चंद बातें ऐसी हैं जो ज़रूरी है उन पर अमल करके हम अपने पौदों को सर्दी के मौसम से महफूज रख सकते हैं जिसमें सबसे पहले मैं आपको यह बताओंगी, कि इसमें पौदों में जो डेड फ्लावर हो जाते हैं लीस हो जाती हैं, उनको आप निकालने हैं, उससे क्या होगा, क्यूंकि इनर्जी जो है सर्दी के मौसम में वैसी प्रॉब्लम में होता है प्लांट, तो उसको इनर्जी पौदे को ज्यादा मिलेगी अगर हम जो डेड़ लीव्स हैं फ्लावर हैं उनको हम निकाल देंगे तो क्या होगा कि वो एनर्जी जो उनमें सर्फ हो रही होगी वो पौदे की ग्रोध के अंदर खर्च होगी तो हम पहले क्या करते हैं कि इसको ये जैसे आप देख रहे हैं न ये देखें ये मैं आपको दिखाऊँ ये आपको येलो लीव्स नजर आ रही होंगी न ये ये येलो लीव्स आपको नजर आ रही है ये ये येलो लीव है ये निकाल देंगे हम ये देखें ये इसके अलावा ये भी है नीचे भी है देखें ये जो हैं लीज को येलो जो लीज हो गई है उन्हें हम निकाल देंगे इसी तरह फिलावर में भी अगर हम देखें न ये जो फिलावर खिल चुके हैं इनको भी हम तोड़ देंगे क्योंको ये पौदी की इनरजी को ले रहा है अपने अंदर जिससे औ भी ऐसे फिलावर हैं जो खिल चुके हैं या लीज हैं जो येलो हो गई हैं उनको जरूर हमें निकाल देना चाहिए तो एक बात तो ये हो गई कि हमको एनरजी को सेफ करने के लिए पौदे के लिए पौदे के लिए खर्च हो हम ये चीज़े निकाल देंगे दूसरी बात ज़े वहे वाटिर्ण की इसमें बहुत ज्वैर्च हमें नही नहीं करनी है सरदी के मौसम में विन्टर सीजन में हमे वाटिर्ण जो है वह बहुत कम करनी है वाटिर्ण हमें इतने गरनी है कि बस उसकी सोईल जो है ना वह मॉइस्टर है जैसी कि आप देख थ। sen ये अक क्या होगा अगर हम ज्यादा दे देंगे ना पानी तो उससे हो गए कि वह रूट रॉड हो जाएगी पौदे में और वह पौदे को नुकसान पचाएगा तो लेहाजा हमें पानी जो है वह बहुत ज्यादा नहीं देना है वाट्रिंग कम करनी है लेकिन ड्राइ नहीं होने ज कि आजकल सर्दी बहुत ज्यादा है पांस से भी कम अगर डिग्री या जा वरबारी हो रही है ऐसी जगह उपर तो इस पौदों को क्या करना चाहिए पौदों को जो है वो जैसे हैंगिंग पौटे या चोटे पौटे होने रूम में रख लेना चाहिए या फिर अगर कि इसमें हमें क्या करना चाहिए इसकी एक तो हमने एक दूसरी बात है कि हमें इसकी प्रोनिंग करते रहने चाहिए प्रोनिंग करने से एक तो यह होता है कि वहां से जब सीजन शुरू होगा ना इस प्रिंग सीजन शुरू होगा और नाई नाई लीस निकलेंगी होगा त इसमें जादा जो है इसकी ग्रोध को नहीं बढ़ने देना चाहिए ताकि जब स्प्रिंग का मौसम शुरूओना तो इसकी बहुत अच्छी तरीक से इसकी ग्रोध शुरूओ पौद है कि मसलें देखें अब यह जो है न यह आपको नजर आ रहे हैं यह पॉर्शन अब मैं य इसको तोड़ दिया इस तरह से तमाम पौदों में यह करूंगी कि यह देखें यह इसमें भी यह देखें यह जो है यह इसको में तो इसकी पुरूनिंग जो है वो भी बहुत ज़रूरी है पुरूनिंग करने से स्प्रिंग के सीजन में इसमें बहुत अच्छी ग्रोध हो मल्चिंग कर देनी चाहिए मल्चिंग से क्या होगा कि यह इसमें मॉइस्टर बना रहेगा और हम पानी अगर कम डालते न तो इसका पानी जो है वो इसमें से पानी जो है वो एवपरेट नहीं होगा तो लियाज हम मल्चिंग हम मल्चिंग हम किसी भी चीज से कर सकते हैं मसलन हम मल्चिंग जो है वो सुखे पत्तों से भी कर सकते हैं और हम स्टोन से भी कर सकते हैं और इस तरीकल से क्या होगा यह हमारे लिए पौदे के लिए बहुत अच्छा रहेगा तो अभी मैं यह मल्चिंग कर देती हूं तो आपको बताती हूं मेरे पास तो इस टोन है स्टोन से भी कर सकती हूं को को कोईर से भी हो सकता है यह इस से यह ये मल्चिंग इससे भी कर सकते हैं ये स्टोन है मेरे पास मैंने स्टोन डाल दी है या सूखे पते भी डाल सकते हैं अब इससे भी इसकी मल्चिंग कर सकते हैं तो ये पौदा जो है वो इसमें मौइस्टर बना रहेगा और फर्टिलाइजर जो बहुत ज़्यादा नहीं देना है कम देना है फर्टिलाइजर तो इसको फर्टिलाइजर भी मिल जाएगा और इसकी नचुनों में भी अच्छी होगी लेकिन बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर भी इसको नहीं देते तो एक बात यह हो गई इसकी अ आकर इनको धूप मिल सके पौतों को और इन में फोटो संटेसिस के अमाल हो सके। वो यह स्के़लियों उचिते लिए ब् yield जो जाती दो वजूद में एक अधिकर ऑप जहना है यहाक। इसकी दो वजुखात हो सकते हैं एक तो यह हो सकती है कि समें हम पानी जुयादा दे रहा है पौदे को उससे भी लीह यह यो यह जाती है और दूसरी वज़क होती सर्दी के वाद में जो हवा चलती है ना उस हवा की वज़ज़ से भी ये लीज जो है पौदों की वो यलो हो ना शुरी हो इसमें भी देखे यलो आपको लीज नजर आ रही होंगी ना ये ये नीचे की साइड पर तो ये दो वजुगात होती है इसकी लीज की यलो होने की तो ये सारी बाते जो है अगर हम इस पर अमल करें ना तो ये हम सर्दियों में पौदों को महफूज रख सकते हैं तो अच्छा एक और चीज इसकी ये के पौदों में हमें क्या करना चाहिए मिस्टिंग भी करते रहने चाहिए मिस्टिंग हलका हमें पानी भी देते रहने चाहिए अगर हम ये तो खर मैं ऐसे डाल रही हूँ लेकिन ये इस से क्या होगा फिर ये लीज जब लीज जो है इसकी किलियर होंगी इसमें मट्टी दूल को कैसे महफूज रख सकते हैं चलें आइंदा किसी अच्छी टॉपिक के साथ फिर आपसे मुलागात करेंगे अलाफिज